Hello friends, मैं हूँ Shruti and welcome back to my kitchen. सबसे पहले आप सबको हैप्पी independence day. आज इस शुभ अवसर पर मैं आपके लिए ये Tiranga Barfi की रेसिपी लेके आई हूँ, जो हमारे National Flag से इंस्पायर्ड है। इसे बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए हम ये Tiranga Barfi बनाना शुरू करते हैं। आज ये बर्फ़ी हम सूखे हुए नारियल से बनाएंगे, जिसे हम डेसिकेटेड कोकोनट भी बोलते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में हम दो कप डेसिकेटेड कोकोनट डालेंगे और धीमी आंच पे इसे हम भून लेंगे। ज़्यादा हमें नहीं भूनना है, कोई कलर नहीं लाना है हमें इसमें, बस इतना ही भूने कि ये बिल्कुल अच्छी तरह से गर्म हो जाए। तो करीब करीब आपको चार से पाँच मिनट लग जाएंगे इसे पूरा गर्म करने में। तो मैंने इसे इस तरह से भून लिया है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये थोड़ा थोड़ा सा कलर दिख रहा है, बट हमें वो कलर लाना नहीं है। इसका मतलब है कि हमारा जो कोकोनट है वो गर्म हो गया है अच्छी तरह से। अब हम इसमें three fourth cup condensed milk डालेंगे। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप इसमें एक कप कंडेंस्ड मिल्क भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे थ्री फोर्थ कप ही यूज़ कर रही हूँ। बस अब ये कंडेंस्ड मिल्क को इस गर्म कोकोनट में हम बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। जैसे ही ये बिल्कुल मिक्स हो जाए पूरी अच्छी तरह से, हम इसका गैस बंद कर देंगे। हमें इसे ज़्यादा कुक नहीं करना है, बस मिक्स होने तक ही गैस ऑन रखना है। बाद में हम गैस बंद कर देंगे। तो ये मेरा कंडेंस्ड मिल्क पूरे मिक्सचर में अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब मैं इस मिक्सचर को तीन हिस्से में बांट दे रही हूँ, क्योंकि हमें तीन कलर के बनाने हैं, तो इसीलिए मैं इसे तीन हिस्सों में ऐसे बांट दिया है मैंने। अब इन तीनों हिस्सों को मैं एक एक बोल में निकाल रही हूँ। तीन कलर के बनाने हैं, इसीलिए हम इसे तीनों सेपरेट बोल में निकालेंगे। अगर आप इस तरह से नहीं बनाना चाहते हैं और प्लेन बनाना चाहते हैं तो वो भी आप बिल्कुल आसानी से बना के तैयार कर सकते हैं। बट क्योंकि हम Tiranga Barfi बना रहे हैं तो मैं इसमें इस एक मिक्सचर में मैं ऑरेंज कलर डाल रही हूँ और दूसरे मिक्सचर में मैं ये ग्रीन कलर यूज़ कर रही हूँ। जस्ट दो तीन ड्रॉप ही आपको यूज़ करना है कलर का, ताकि ये बिल्कुल अच्छी तरह से कलर इसमें बैठ जाए। मैंने यहाँ ये ऑरेंज कलर बना लिया है, बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है मैंने। और अब मैं ये ग्रीन वाले को भी मिक्स कर दूंगी। अगर आपको ज़्यादा थिक लगे तो आप इसमें एक चम्मच या आधा चम्मच दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं इसे मिक्स करने में। तो अब मेरे ये तीनों Tiranga वाले कलर्स बिल्कुल रेडी है, ऑरेंज, वाइट और ग्रीन। तो चलिए अब हम इसे सेट करने के लिए चलते हैं। सेट करने के लिए मैंने यहाँ पे एक मोल्ड लिया है, इसमें मैंने घी से इसे ग्रीस कर लिया है। आपके पास जो भी मोल्ड अवेलेबल हो उसमें आप इसे जमा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ग्रीन डाल रही हूँ, क्योंकि ग्रीन हमारे flag में बिल्कुल नीचे होता है, इसीलिए मैं सबसे पहले ग्रीन सेट कर रही हूँ।
इसे बिल्कुल अच्छी तरह से किसी चम्मच की मदद से फ्लैट करके सेट कर दीजिए। अब उसके ऊपर ये मैं वाइट वाला मिक्सचर डाल रही हूँ और इसे भी बिल्कुल अच्छी तरह से फ्लैट करके स्मूथ कर देंगे। तो हमारे दो लेयर सेट होके रेडी है। अब इसी के ऊपर हम ऑरेंज वाला भी डाल देंगे, जो हमारा flag का टॉप कलर ऑरेंज है, तो इसीलिए मैं सबसे ऊपर ऑरेंज रख रही हूँ और इसे भी बिल्कुल अच्छी तरह से फ्लैट करके स्मूथ कर देंगे। ये आप काम बहुत पेशेंस से कीजिए क्योंकि इसे फ्लैट करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा आपको, लेकिन आप बिल्कुल आराम आराम से स्मूथली इसे कर सकते हैं। अब इसे हम थोड़ी देर फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। करीब करीब आधे घंटे बाद मैंने इसे फ्रिज से निकाल लिया है और ये ऊपर से अभी थोड़ा सेट भी हो गया है। तो चलिए अब हम इसके पीसेस कट कर लेंगे। तो पीसेस कट करने के लिए अगर आपकी नाइफ़ में थोड़ा स्टिक होता है तो आप नाइफ़ को क्लीन करके ही फिर वापस कट करें ताकि एक कलर दूसरे कलर में ना जाए। तो इस तरह से मैंने ये सारे पीसेस कट करके रेडी कर लिए। मैं आपको एक पीस निकाल के दिखाती हूँ कि इसका जो Tiranga कलर है वो कितना अच्छा आया है। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट दिख रहा है बिल्कुल। तो ये independence day के लिए आपके लिए एकदम परफेक्ट स्वीट है जो आप घर पे बना के Celebrate कर सकते हैं। तो ये है ना बिल्कुल आसान और सिंपल रेसिपी। तो अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और बेल बटन भी क्लिक करें ताकि मैं जब भी अपलोड करूं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन आए। तो एक बार फिर से आप सबको मेरी तरफ से 15 अगस्त की बहुत बहुत शुभकामनाएं। स्टे हेल्दी, स्टे सेफ। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you so much for watching.